नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, मैं Arvind Sharma MGCI के डिजिटल लर्निंग प्लेटफॉर्म में एक बार फिर आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। प्यारे विद्यार्थियों, आज मैं एमपीपीएटी 2022 की संपूर्ण जानकारी लेकर आपके सामने उपस्थित हुआ हूं। वीडियो के साथ अंत तक जुड़े रहें ताकि फॉर्म भरते समय हमसे किसी प्रकार की कोई त्रुटि ना हो। दोस्तों, एमपीपीएटी 2022 के फॉर्म भरना स्टार्ट हो चुके हैं 31 तारीख से, और फॉर्म भरने की सारी प्रक्रिया, कौन-कौन से आपको डॉक्यूमेंट्स लगेंगे फॉर्म भरते समय, ये सारी जानकारी मैं आपको देने वाला हूं। तो दोस्तों, हम स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि फॉर्म भरने की तिथि जो है वो 31 अगस्त से प्रारंभ हो चुकी है। अंतिम तिथि इसकी देखी जाए तो 14 सितंबर तक है। अगर कोई दिक्कत आती है तो संशोधन कराया जा सकता है 31 आठ से लेकर 19 नौ 2022 के बीच में। और ये जो परीक्षा है इसका आयोजन होना है 15-16 अक्टूबर को। फॉर्म भरते समय जो अनारक्षित अभ्यर्थी है इनके लिए परीक्षा का जो शुल्क है वो पाँच सौ रुपये है। बाकी सारी कैटेगरी के लिए इसका शुल्क ढाई सौ रुपये रखा गया है। साथ ही अगर आप देखेंगे साठ रुपये एमपी ऑनलाइन का पोर्टल शुल्क यहाँ पर देना होगा। समय सारणी के बारे में मैं आपको जानकारी दे चुका हूं। इसके अलावा एडमिट कार्ड जब इसके आएंगे तब एक वीडियो और लेकर आऊंगा कि एग्जाम में हमें किस जाना है तो कौन-कौन सी चीजें लेकर जाना है, क्या-क्या सावधानी रखना है। दोस्तों, आगे हम लोग चलते हैं। तो ये जो परीक्षा है, इस परीक्षा के अंतर्गत हमारे को ऑनलाइन परीक्षा केंद्र का चुनाव करना होगा। ऑनलाइन परीक्षा है पूरी तरह से, और ये जो सात एग्जाम के सेंटर है इनमें से कोई एक सेंटर आप चुन सकते हैं, जैसे भोपाल, इंदौर, जबलपुर, ग्वालियर, उज्जैन, सतना, सागर, रतलाम, मंदसौर। इनमें से किसी एक सेंटर पर आपकी एग्जाम रहेगी। चॉइस में आपको चार सेंटर भरना रहेंगे। आगे मैं बताऊंगा किस प्रकार से आपको सेंटर की जानकारी देना है। दोस्तों, आगे हम लोग चलते हैं। तो हमें सबसे पहले देखना है कि ऑनलाइन आवेदन पत्र के साथ संलग्न किए जाने वाले दस्तावेजों का विवरण। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, कौन-कौन से दस्तावेज हमारे को लगेंगे। तो सबसे पहला अभ्यर्थी का कलर फोटो, हस्ताक्षर एवं स्वयं की हस्तलिपि को हमारे को प्रपत्र प्रारूप चौदह के अनुसार स्कैन कराकर संलग्न करना होगा अनिवार्य रूप से। किस तरह से करना है ये जो हम बात करें प्रपत्र प्रारूप चौदह क्या है आगे मैं आपको बताने वाला हूं। ऑनलाइन आवेदन पत्र में आवेदक को जन्म तिथि के प्रमाण पत्र हेतु आठवीं, दसवीं अथवा बारहवीं की अंकसूची को स्कैन करवाकर संलग्न करना होगा। यह भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। साथ ही आपको जाति प्रमाण पत्र जो है इसे भी स्कैन करके संलग्न करवाना है। ये कुछ दस्तावेज हैं जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, आपको इनका ध्यान रखना है। आगे हम लोग बढ़े, ऑनलाइन आवेदन पत्र के साथ फोटो एवं हस्ताक्षर संलग्न करने संबंधी निर्देश। अब हमें लगता है कि फोटो बहुत ही सामान्य बात है, हम कोई भी कलर फोटो खिंचा के लगा दें और हस्ताक्षर में क्या है। तो दोस्तों यहाँ कई बार हमसे गलती होती है, बड़ी आपको सावधानी से ध्यान रखना है। सबसे पहली बात यह कि हमारे को जो फोटो स्कैन कराकर संलग्न करना है, ऊपरी भाग में फोटो रखना है, ये प्रारूप चौदह का मैं बताऊंगा आपको, तथा हस्ताक्षर करना है निचले भाग में, और फोटोग्राफ जो है अच्छी गुणवत्ता एवं बैकग्राउंड सफेद होना चाहिए। पोलराइज फोटो मान्य नहीं होगा, याद रखना। पोलोराइड जो होती है तुरंत निकालने वाली फोटो जो है या फोटोकॉपी हम लोग करा लेते हैं कलर, ये मान्य नहीं होगी। फोटोग्राफ सामने से खींचा हुआ होना चाहिए जिसमें अभ्यर्थी के दोनों कान स्पष्ट दिखाई दें। फोटो खिंचाते समय आप इस बात का ध्यान रखें। उपरोक्त मापदंड के फोटोग्राफ संलग्न नहीं किए जाने पर आवेदन पत्र निरस्त किया जा सकता है, ये बात आपको ध्यान में रखना है। फोटोग्राफ आवेदन भरने की तिथि से तीन माह से अधिक पुराना नहीं होना चाहिए। ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, कोई पुराना रखा हुआ फोटो है तो वो काम नहीं चलेगा, तीन महीने के अंदर का है तो चल जाएगा। फोटोग्राफ पर खिंचवाना, जब फोटो खिंचवाई है उसकी दिनांक व आवेदक का नाम का स्पष्ट उल्लेख होना चाहिए। मतलब जिस डेट को आपने फोटो खिंचाई है उसकी तारीख और अपना पूरा नाम उसके ऊपर लिखा होना चाहिए। यथासंभव अभ्यर्थी द्वारा आवेदन पत्र में जैसा फोटो, जैसे दाढ़ी में या क्लीन सेव लगाया गया है तो परीक्षा हॉल में भी वैसी ही स्थिति में आपको उपस्थिति दर्ज कराना है। मतलब फोटो अलग नहीं होना चाहिए आपके रूप से, ये बात को आपको एग्जामिनेशन सेंटर में ध्यान रखना है। इसके अलावा अगर आपको चश्मा लगता है तो फोटो भी चश्मा लगाकर ही आप खिंचवाएंगे, ये बात हमारे को ध्यान रखना है। ऑनलाइन आवेदन पत्र के साथ संलग्न किया गया फोटो ही काउंसलिंग तक आपको काम में आने वाला है, इसलिए आप ध्यान रखें कम से कम पांच फोटो उस प्रकार के खिंचवा के रख लें ताकि एडमिशन प्रोसेस जब तक हो जाए तब तक हमारे पास ये फोटो जो है बचा रहे और किसी प्रकार की हमें कोई समस्या ना आए। इसके बाद ऑनलाइन आवेदन पत्र में हस्ताक्षर निर्धारित जगह पर फोटो के नीचे पूर्णतः स्पष्ट रूप से किए जाने होंगे। लघु हस्ताक्षर मतलब जैसे हमने ऐसा कर दिया, ये नहीं चलेगा। अंग्रेजी के कैपिटल अक्षरों में मान लो आपका नाम राम है और आपने इस तरह से लिख दिया, ये वाले हस्ताक्षर भी चलने वाले नहीं है। हस्ताक्षर अथवा एक से अधिक हस्ताक्षर मान्य नहीं होंगे, कैपिटल वाले और एक से अधिक हस्ताक्षर मान्य नहीं होंगे। मान लो आपका नाम राम है तो आप चाहो तो हिंदी में ऐसा राम लिखोगे, ये भी चल जाएगा। इस तरह से आप राम लिखते हो ये भी चल जाएगा। आप इस तरह से राम लिखते हो ये भी चल जाएगा, लेकिन कैपिटल अक्षर में और लघु हस्ताक्षर नहीं चलेंगे, इस बात को ध्यान में रखना है।
आगे हम लोग बात करते हैं मिसिंग अथवा अस्पष्ट फोटो, हस्ताक्षर या हस्तलिपि होने पर आवेदन पत्र जो है अमान्य कर दिया जाएगा। तीनों चीजें आपको अच्छे से उसके अंदर स्कैन होने के बाद दिखाई देनी चाहिए, मिसिंग नहीं होनी चाहिए, नहीं तो आपका आवेदन पत्र जो है निरस्त कर दिया जाएगा। ऑनलाइन आवेदन पत्र के साथ दिए गए हस्ताक्षर के समान ही हस्ताक्षर आपको परीक्षा हॉल में करना है, काउंसलिंग, चयन और प्रवेश के समय करना है। इस बात को ध्यान में रखना है, आपके हस्ताक्षर बदलने नहीं चाहिए। अब मैं आपको बता रहा हूं, जो हम बात कर रहे थे प्रारूप चौदह, इस तरह का प्रारूप है। इसमें हमारे को यहां पर फोटो लगाना है, ये फोटो का यहां पर दिया हुआ है कॉलम, यहां पर आपको हस्ताक्षर करना है। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि राम है तो इस तरह से कर सकते हैं। इसको करने के बाद ये आधा ही मैंने दिखाया आपको प्रारूप चौदह, इसका निचला हिस्सा भी है और निचला हिस्सा ये है जिसमें आपको स्व घोषणा के लिए ये लाइन लिखना है। और लाइन कौन सी लिखना है, ये ऊपर दी गई है। हिंदी वाले हिंदी में, अंग्रेजी वाले हिंदी में, अंग्रेजी में लिखेंगे, ये वाले बॉक्स में लिखेंगे लिपि। और इसके बाद आपको इसको संलग्न करना है, अपलोड करना है। अब हमारे पास जो है ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने हेतु दो विकल्प हैं, एक इंटरनेट कैफे द्वारा कियोस्क के माध्यम से और दूसरा है स्वयं के कंप्यूटर द्वारा। तो आपको एक बात याद रखना है कि फॉर्म भरने से पहले आपको अपनी जो प्रोफाइल है, प्रोफाइल तैयार करनी होगी, प्रोफाइल आईडी बनानी होगी, इसी से आप फॉर्म भर पाएंगे। अभी इसकी जानकारी मैं आपको आगे देने वाला हूं कि किस तरह से ये कार्य करना है। तो अगर हमें ऑनलाइन आवेदन पत्र भरना है तो मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इंटरनेट कैफे के या कियोस्क के माध्यम से ही भरें, क्योंकि उनके पास स्कैनर भी होते हैं, बायोमेट्रिक्स भी होते हैं, सभी तरह की जानकारी उनके पास होती है और वहां आप आसानी से फॉर्म भर सकते हैं। अपने कंप्यूटर के द्वारा फॉर्म भरने में गलती होने की संभावना ज्यादा रहती है। अब अगर आप एमपी ऑनलाइन कियोस्क के माध्यम से आवेदन फॉर्म भरना चाहते हैं तो इसकी विधि क्या रहेगी, तो मैं आपके सामने विधि बता रहा हूं। पोर्टल पर उपलब्ध कराए गए आवेदन पत्र के प्रारूप को नियमों के अनुसार उचित रूप से भरना चाहिए। जो भी जानकारी हमसे पूछी जा रही है उसको अच्छे से भरना है। साथ में आवेदक का फोटो, हस्ताक्षर और हस्तलिपि की दो लाइनों को स्कैन कराकर ऑनलाइन आवेदन पत्र के साथ यथास्थान संलग्न कराना है। मैंने आपको बता दिया प्रारूप चौदह के अनुसार ये चीजें करना है। फॉर्म भरने के उपरांत आवेदक फॉर्म में भरी हुई समस्त जानकारियां भली भांति पढ़कर सही सही जानकारी को भरना होगा। अच्छे से हमारे को सारी जानकारी को पढ़ना है, सारी जानकारी अच्छे से आप पढ़ लें, उसके बाद ही आप लोग शुल्क के भुगतान की सहमति दें। ये हमारे को ध्यान रखना, अच्छे से फॉर्म को एक बार पढ़ें।
अभ्यर्थी के किसी भी प्रकार की त्रुटि सुधार के लिए लिखित आवेदन पर पीईबी द्वारा विचार नहीं किया जाएगा। सुधार भी ऑनलाइन होगा। अगर कोई गलती कर दी है और आप पीईबी को लिखते हो तो किसी भी तरह का सुधार नहीं होगा। इसके बाद हम लोग देखते हैं कि भुगतान प्रक्रिया पूर्ण होने पर कियोस्क धारक द्वारा कंप्यूटराइज्ड आवेदन पत्र की सह रसीद आवेदक को उपलब्ध कराई जाएगी, है ना, रसीद दी जाएगी जिसमें आवेदक का ऑनलाइन आवेदन पत्र और उसमें समस्त भरी गई जानकारी और पोर्टल शुल्क के, के भुगतान की जानकारी उपलब्ध रहेगी। और इसे अपने पास संभाल के रखना है क्योंकि इसी से एडमिट कार्ड निकलेगा, आगे जाकर हम लोग इसी से अपना रिजल्ट भी देख पाएंगे, ये हमारे को ध्यान रखना है। अब ऑनलाइन आवेदन पत्र भरना है तो इसके संबंध में हमारे को निर्देश ये है कि अंतिम तिथि को रात्रि 12 बजे तक ही आप ये फॉर्म भर पाएंगे, इसके बाद आप नहीं भर पाएंगे तो आप अंतिम तारीख का इंतजार ना करें। दूसरा, आवेदन पत्र में शरीर के स्थायी चिन्ह तथा परीक्षा के समय प्रस्तुत किए जाने वाले फोटो पहचान पत्र का विवरण तथा क्रमांक अनिवार्य रूप से हमारे को अंकित करना होगा। शरीर पर कोई भी स्थायी चिन्ह हमारे को उसकी जानकारी देना है। जैसे आप देखेंगे कि मेरे सिर के ऊपर यहाँ पर ये कट का निशान है, एक चोट का निशान है, तो उसकी जानकारी दे दें। कोई तिल हो सकती है, कोई घाव का निशान या किसी और तरह का अगर कोई चिन्ह है उसकी जानकारी जरूर देना है। और फोटोयुक्त पहचान पत्र जैसे आधार कार्ड है, वोटर कार्ड है, इस तरह के जो कार्ड हम लोग एग्जाम में लेकर जाने वाले हैं उसकी जानकारी यहाँ अनिवार्य रूप से देना होगा। आगे बढ़ते हैं तो ऑनलाइन पत्र में भरी जाने वाली समस्त जानकारियों की शुद्धता एवं सत्यता का पूरा उत्तरदायित्व आवेदक का होगा, आपको इस बात का ध्यान में रखना है। इसके अलावा आवेदन पत्र में शैक्षणिक अर्हता के अनुसार अर्हता रखने वाली अंक सूची का क्रमांक तथा कुल प्राप्तांक पूर्णांक सहित आवेदन पत्र में भरना होगा। जैसे बारहवीं है तो बारहवीं का हमारे को यहाँ पर रिजल्ट उसके अंदर जैसे रोल नंबर, कितने मार्क्स वगैरह आए, इसकी जानकारी देना होगा। ऑनलाइन आवेदन पत्र में आवेदक का अपना आधार कार्ड क्रमांक ये अनिवार्य रूप से अंकित किया जाना है, इसके बिना आप फॉर्म नहीं भर पाएंगे। दूसरा, हम लोग बात करते हैं बिना बायोमेट्रिक सत्यापन के आपकी परीक्षा हॉल में एंट्री नहीं होगी, इसलिए बायोमेट्रिक का आपको पहले से ही ध्यान रखना है। बायोमेट्रिक अपना चेक करवा लें किसी भी एमपी ऑनलाइन पे जाकर कि ठीक से आपका लग रहा है कि नहीं लग रहा है। आप ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने की व्यवस्था कहां पर है, तो एमपी ऑनलाइन की वेबसाइट है www.mponline.gov.in के माध्यम से आप फॉर्म भर पाएंगे। ठीक है, इसके बाद आगे हम लोग चलते हैं तो आप देखेंगे निर्धारित तिथि में जमा किए गए ऑनलाइन आवेदन पत्र में संशोधन की व्यवस्था। अगर आप आवेदन पत्र भरते समय कोई गलती करते हैं तो संशोधन, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको बड़े ध्यान से आपको समझना है क्योंकि कुछ चीजें ऐसी हैं जिनमें सुधार नहीं होता और हम गलती कर देते हैं अक्सर। तो मैं आपको इसमें बड़े ध्यान से बता रहा हूं, बड़ी सावधानी से सुने।
ऑनलाइन आवेदन में निर्धारित दिवस तक स्वयं आवेदक द्वारा इंटरनेट से या एमपी ऑनलाइन के अधिकृत कियोस्क के माध्यम से अपने ऑनलाइन आवेदन पत्र में संशोधन किया जा सकेगा और केवल ऑनलाइन आवेदन पत्र में संशोधन होगा, आपको इस बात को ध्यान में रखना है। दूसरी बात, हम यहां पर बात कर रहे हैं कि संशोधन अगर हमारे को करना है तो निर्धारित तिथियों में आवेदक इसको एक या एक से अधिक बार संशोधन करवा पाएगा। एमपी ऑनलाइन के कियोस्क से या खुद शुल्क भर के ये एक से अधिक बार संशोधन करवा सकता है। समझ गए, ये आपको यहां पर जानकारी दी जाएगी। दूसरी बात, ये सबसे इंपॉर्टेंट इस वीडियो का पार्ट है, संशोधन प्रक्रिया के अंतर्गत आवेदक को वाइटल फील्ड अर्थात नाम, पिता माता या पति के नाम एवं जन्म तिथियों में किसी भी प्रकार का संशोधन नहीं किया जा सकेगा। एक बार अगर आपने अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल दी है, अपना नाम, पिता का नाम, माता का नाम ये डाल दिया है, तो इसमें किसी भी प्रकार का संशोधन नहीं होगा। ये ध्यान रखना है। और बिना डेट ऑफ बर्थ के, सही डेट ऑफ बर्थ के आप न तो अपना रिजल्ट देख पाएंगे ना आप परीक्षा दे पाएंगे। तो यहां ध्यान रखें। कुछ परिस्थितियों में आप देखोगे करेक्शन संभव है। वो प्रविष्टियां कौन कौन सी है, तो फोटो है, हस्ताक्षर है, इनमें संशोधन किया जा सकेगा। इसके बाद हम लोग क्या बात कर रहे हैं कि संशोधन के लिए निर्धारित अवधि में स्वयं आवेदक द्वारा ऑनलाइन आवेदन पत्र क्रमांक में, ट्रांजैक्शन आईडी में, नंबर व जन्मतिथि का उपयोग कर अपने ऑनलाइन आवेदन पत्र में आवश्यक संशोधन किया जा सकेगा तथा ऐसे किसी भी संशोधन के लिए आवेदक की स्वयं की जिम्मेदारी होगी। मतलब आपको आवेदन पत्र, ट्रांजैक्शन आईडी और अपनी डेट ऑफ बर्थ से आप संशोधन करवा पाएंगे। लेकिन कुछ और फील्ड बता रहा हूं जहां पर संशोधन नहीं होगा, जैसे आवेदन पत्र क्रमांक, इसमें संशोधन नहीं होगा। ट्रांजैक्शन आईडी, इसमें संशोधन नहीं होगा। बोर्ड आवेदन पत्र क्रमांक, इसमें भी संशोधन नहीं होगा। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, मोबाइल नंबर एवं ईमेल आईडी में संशोधन नहीं किया जा सकेगा। और आजकल जो है संपूर्ण जानकारी मोबाइल या ईमेल पर ही आएगी, इसलिए इसको बड़ी सावधानी से भरना है। ईमेल आईडी जो डालें उसका पासवर्ड याद रखें, लिख के रख लें। इसको हमारे को बड़े ध्यान से रखना है, नहीं तो पता चले कुछ गलती हो गई तो इन फील्ड में संशोधन नहीं होगा। आगे हम लोग बढ़ते हैं तो आगे हमारे पास हम बात करते हैं, यदि कोई उम्मीदवार आवंटित प्रवेश पत्र में उल्लिखित दिनांक को विश्वविद्यालय संकाय में उपस्थित नहीं होता है अथवा उपस्थित होकर छोड़ देता है बिना सूचना के और बिना सूचना के लगातार पंद्रह दिन अनुपस्थित रहता है तो उसकी सीट के सभी अधिकार समाप्त हो जाएंगे, ये ध्यान रखना। अब ये जो परीक्षा है इससे आप हमारे यहाँ के तीन जो विश्वविद्यालय है, आरवीएसकेवीवी, जेएनकेवीवी और इसके अलावा हम चित्रकूट के जो विश्वविद्यालय है इसमें प्रवेश ले सकेंगे। तो मैं आपको थोड़ा सा शिक्षण शुल्क की जानकारी दे दूं। अगर महात्मा गांधी चित्रकूट ग्रामोदय विश्वविद्यालय में अगर आप जाते हैं तो आपको ध्यान रखना है फ्री सीट और पेमेंट सीट। फ्री सीट का शुल्क है अट्ठाईस हजार एक सौ पचास और पेमेंट सीट का शुल्क है बासठ हजार छह सौ पचास। ये चित्रकूट का हो गया। आगे अगर हम लोग चलते हैं, हम शुल्क का विवरण यहाँ दिया हुआ है। आरवीएसकेवीवी में अगर आप लेते हो, चाहे कृषि हो चाहे उद्यानिकी, शिक्षण शुल्क है छह हजार पचास। जेएनकेवीवी में भी कितना है छह हजार पचास। अभियांत्रिकी के लिए है सात हजार पांच सौ पैंतीस। बाकी कुछ और शुल्क यहाँ पर दिए हुए हैं, ये आप देख सकते हो। इसके अलावा अगर पेमेंट सीट लेते हो तो शिक्षण शुल्क कितना है बाईस हजार सात सौ आठ। बाकी ये जो शुल्क है बीच वाले ये सब लगेंगे। इसी तरह से अगर हम जेएनकेवीवी की बात करें तो बाईस हजार छह सौ नब्बे और अगर हम अभियांत्रिकी की बात करें तो तीस हजार दो सौ पचास, ये शुल्क आपको देना होगा। इसके अंतर्गत आपको ये देखना एक चीज दी हुई है कि छात्रावासी शुल्क उक्त जो शुल्क है इसमें शामिल नहीं है। छात्रावास का शुल्क अगर आप छात्रावास लेते हो तो पृथक से देना होगा, अलग से आपको देना होगा। आगे चलते हैं। अब अगर ऑनलाइन आवेदन पत्र स्वयं के कंप्यूटर द्वारा आप भरते हो तो उसकी प्रक्रिया क्या होगी। स्वयं के कंप्यूटर द्वारा अगर आप भरेंगे तो उसकी प्रक्रिया मैं आपको बता रहा हूं। सबसे पहले हमने गूगल पे जाके पीईबी सर्च किया। पीईबी सर्च करने के बाद आप जैसे ही क्लिक करोगे प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड ये वाली स्लाइड आएगी, इसको क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने ये स्क्रीन खुलेगा और इसमें आप देखेंगे यहाँ पर दिया हुआ सेकंड नंबर पर online form pre agriculture test. आप इसको जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने ये स्क्रीन आएगी। अब यहां पर आपको दो बातें ध्यान में रखना है। जो एकदम नए छात्र हैं उनको यहां पर क्या करना पड़ेगा, उम्मीदवार प्रोफाइलिंग पे जाकर पहले अपनी प्रोफाइल बनानी होगी। प्रोफाइल बनाने का मतलब वही है कि संपूर्ण जानकारी आपको वहां भरना है, अपना फोटो लगाना है, अपने हस्ताक्षर, अपनी जो हस्तलिपि है वो सारी चीजें अपलोड करना है और फिर उस प्रोफाइल आईडी और पासवर्ड से आप लोग फॉर्म भर पाएंगे। और ये जो प्रोफाइल है ये एमपी ऑनलाइन पे जाकर आपको बनवाना है। अगर मान लो आपके पास प्रोफाइल बनी हुई है तो आप क्या करेंगे, ये आप देखेंगे प्री एग्रीकल्चर टेस्ट PAT 2022 लिखा है, यहां पर ये ग्रीन कलर का फोल्डर दिख रहा है, इसको आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने स्क्रीन आएगी। स्क्रीन आते ही आपको यहाँ घोषणा करना है कि नियम पुस्तिका में दी गई सारी जानकारी मैंने पढ़ ली है। यहाँ राइट का टिक करेंगे, टिक करके आप लोग यहाँ आगे बढ़ाएंगे। जैसे ही आप आगे बढ़ाएंगे आपके सामने यहाँ पर ये स्क्रीन आएगी जिसमें लिखा हुआ है प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड परीक्षा फॉर्म भरने हेतु आवेदक का प्रोफाइल पंजीयन।
तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि पहले आप प्रोफाइल बनवा लेंगे और प्रोफाइल बनने के बाद जब फॉर्म भरने जाएंगे प्रोफाइल पंजीयन, तो आप लिखोगे क्या प्रोफाइल आईडी है, अगर नहीं है तो नहीं करके पहले प्रोफाइल आईडी बनाना पड़ेगी, और है तो यहाँ पे हाँ करेंगे, हाँ करके आगे बढ़ जाएंगे। आगे जैसे ही आप बढ़ेंगे तो आपने अगर प्रोफाइल बना रखा था पहले, तो उस प्रोफाइल का जो आपने चीजें जानकारी वहां दी थी उसके अनुसार आपका पूरा व्यक्तिगत विवरण यहां आ जाएगा। पूरा प्रोफाइल बनाते समय आपको ये सारी जानकारी देना पड़ेगी। इसमें आपको अपना नाम, पिता का नाम, सरनेम, इसके अलावा आप देखोगे यहां पर अपनी डेट ऑफ बर्थ देना होगी, माता का नाम, शैक्षणिक योग्यता, पिता क्या करते हैं, जाति, सारी चीजें आपकी यहाँ पूछी जाएगी। इसके साथ जैसे कि आप देखेंगे ये फोटो है, ये फोटो भी इसके अंदर अपलोड होता है, ये सिग्नेचर है, ये भी यहाँ पर अपलोड होता है, तो ये अपने आप वहां से उठा लिया जाएगा। आपका जो प्रोफाइल है वहां से आपके फॉर्म में जानकारी ले ली जाएगी। ये आप आगे देखेंगे तो यहाँ पर भी आप देखेंगे ये घोषणा आपकी आ गई, शरीर के ऊपर स्थायी चिन्ह ये है, तो मोल ऑन राइट चिक ये लिखा हुआ है, आपका मोबाइल नंबर यहाँ ले लिया जाएगा, है ना। पहचान पत्र में आप क्या देने वाले हो, आधार कार्ड, तो आधार कार्ड का नंबर, सारी जानकारी यहाँ पर वो अपने आप ले लेगा। अब आपको यहाँ करना क्या रहेगा, प्रोफाइल डालने के बाद आपसे वो यहाँ पर पूछेगा नीचे कि कक्षा दसवीं की अंक सूची अथवा प्रवेश पत्र जो भी उपलब्ध हो के अनुसार अभ्यर्थी का विवरण। तो आपको यहाँ कुछ जानकारी एक बार और भरना होगी, जैसे आवेदक का नाम, पिता या पति का नाम, आवेदक का उपनाम या सरनेम और जन्मतिथि। ये जानकारी डाल के आप लोग आगे बढ़ाएंगे। जैसे ही आप आगे बढ़ाएंगे अब आपके सामने प्री एग्रीकल्चर टेस्ट 2022 का फॉर्म आ जाएगा। अब यहां पर आपको आपने जो जो जानकारी भरी है उसको बहुत अच्छे से आपको चेक करना है। सारी जानकारी यहां पर आप देखते जाएंगे कि क्या हमने पिछड़ा वर्ग डाला है, पिछड़ा वर्ग डाला है, हमारी जाति क्या है, इस तरह से अपना नाम वगैरह सब अच्छे से एक बार चेक कर लेंगे। चेक करने के बाद हम लोग ये पूरी बातें चेक कर ली हमने, यहाँ पर अच्छे से देख लिया क्या हमारी हस्तलिपि आई है कि नहीं आई है, हमारा नाम, डेट ऑफ बर्थ सब आ गया क्या। अगर आ गया है तो हम लोग इसको आगे बढ़ाएंगे। अब आगे आने के बाद ये जो फील्ड है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट फील्ड है। हमने कौन कौन से यहाँ पर दस्तावेज संलग्न किए हैं तो ये हमारे को यहाँ पर देख लेना है। इसके बाद ये जो अन्य विवरण है इसको हम लोग भरना स्टार्ट करेंगे। देखो यहाँ पर सबसे पहले आया वर्ग। अब वर्ग में हमारे को देखना है क्या आप स्वतंत्रता संग्राम सेनानी हैं, अगर हैं तो टिक करेंगे। क्या सैनिक परिवार से हैं, टिक करेंगे। कृषक, अब याद रखना कृषक भरते समय एक बात का ध्यान रखें, केवल हमारे यहाँ कृषि होने से हम कृषक नहीं होते। कृषक का प्रमाण पत्र बनवाना पड़ता है और उसका खास प्रारूप दिया हुआ है रूल बुक में, उस प्रारूप के अनुसार ही अगर आपके पास प्रमाण पत्र हो तो कृषक पर टिक करें, नहीं तो आपको यहां पर टिक करना है बिना वर्ग।
इसके बाद फिर हम लोग आगे चलते हैं, क्या आप जम्मू कश्मीर के विद्यार्थी हैं क्या, क्या उस योजना का लाभ लेना चाहते हैं, तो हमने कर दिया नहीं। फिर हमने किया, क्या आप नियम क्रमांक एक दशमलव आठ बीएससी वानिकी पाठ्यक्रम में प्रवेश हेतु शारीरिक शारीरिक योग्यता रखते हैं? तो अगर आपको बीएससी फॉरेस्ट्री में भी एडमिशन लेना है तो वहां पर हाइट वगैरह की जानकारी वो दी, दी रहती है। अगर आप उसमें आ रहे हैं तो आप यहां पर कर देंगे हाँ, यस रखता हूं मैं। फिर हम लोगों ने बात की, क्या आप नियम क्रमांक एक दशमलव आठ दशमलव एक के अनुसार प्रवेश हेतु स्वास्थ्य आहार्यता रखते हैं, स्वस्थ हैं, यस, इसको हाँ करना है। इसके बाद क्या आप एनसीसी बी अथवा सी प्रमाण पत्र धारक हैं? अगर एनसीसी का आपके पास प्रमाण पत्र है तो उसकी जानकारी आप यहां दे देंगे। इसके बाद क्या आप माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश की दस धन दो पद्धति की बारहवीं कक्षा या समकक्ष परीक्षा में न्यूनतम 45% अंक से उत्तीर्ण हैं? आपको कम से कम 45% अंक होना चाहिए आपके ट्वेल्थ में, है ना। अगर उससे कम है तो आप परीक्षा नहीं दे पाएंगे। जैसे आप यहां नहीं डालते हैं तो आपके पास रनिंग का एक ऑप्शन आएगा, रनिंग का ऑप्शन भर सकते हैं, और अगर आप पास हैं तो यहां यस कर देंगे। इसके बाद हम कह रहे हैं क्या आप 2020, 21, 22 की बारहवीं परीक्षा में सम्मिलित हो रहे हैं? अगर यहां नहीं करोगे तो यहां हां करना पड़ेगा, तभी जाकर आप ये फॉर्म आगे भर पाएंगे। फिर हम लोग यहां से आगे चलते हैं तो आगे हमारे पास पूछ रहा है, जैसे कि अभी मैंने बता दिया कि बारहवीं परीक्षा में सम्मिलित हो रहे हैं क्या, रनिंग वाले लोग यहाँ हाँ कर देंगे। फिर हम लोग आगे चलते हैं, विषय का चयन, ये भी एक बहुत महत्वपूर्ण चीज है। विषय का चयन करते समय हमें याद रखना है कि एग्रीकल्चर में हम बात करते हैं एजी वन प्लस टू प्लस थ्री, अगर हमने इससे तैयारी की है तो हम सी वाला ऑप्शन चुनेंगे। एग्रीकल्चर के दो ऑप्शन और आते हैं, जैसे भौतिक रसायन और एग्रीकल्चर, जिसको हम बोलते हैं पीसीए। एक और आता है जैसे बायोलॉजी केमिस्ट्री एग्रीकल्चर, इसको हम बोलते हैं एबीसी। तो आपका एग्रीकल्चर सब्जेक्ट होने से आप मतलब यहां पर नहीं है, आपने कौन से ग्रुप से तैयारी की है उसके हिसाब से हमको ऑप्शन लेना है। नहीं तो यहां भी एग्रीकल्चर दिख रहा है, यहां भी दिख रहा है, पता चले आप इनमें से भर दें। अगर आपने एग्रीकल्चर वन प्लस टू प्लस थ्री से तैयारी की है तो सी चुनेंगे, फिजिक्स केमिस्ट्री एग्रीकल्चर से की है तो डी चुनेंगे, एग्रीकल्चर बायोलॉजी केमिस्ट्री से की है तो ई चुनेंगे। ठीक है, हमने एजी वन टू थ्री वाला यहां पर सी चुन लिया। आगे चलते हैं, क्या आप पेमेंट सीट के सीट के इच्छुक हैं? तो इसमें हमारे को हाँ कर देना है। बाद में आप पेमेंट सीट लो या ना लो अलग बात है, लेकिन अभी हाँ कर देना है। कई बार हम यहाँ नहीं कर देते हैं और बाद में फिर हमारा मन होता है कि हम पेमेंट सीट ले लें, तो अगर आपने यहाँ नहीं लिख दिया तो आपको पेमेंट सीट का ऑप्शन नहीं आएगा, इसलिए बड़ी सावधानी से यहाँ पर हमारे को हाँ कर देना है। इसके बाद हमारे को परीक्षा शहर जो है ये चुनना है। चार शहर के नाम आप यहाँ पर चुन सकते हैं, तो चारों का नाम चुन लेंगे आप। ये चारों का नाम जैसे हमने यहाँ चुन लिया, जैसे इंदौर, भोपाल, जबलपुर, उज्जैन, ये चार ऑप्शन हमने चुन लिए। इसके बाद हमारे को यहाँ पर टिक करना है, घोषणा करना है, घोषणा करके हमारे को आगे बढ़ जाना है। जब आप आगे बढ़ जाएंगे तब आपके सामने ये भरा हुआ फॉर्म आ गया। अब इसको अच्छे से एक बार फिर से चेक कर लें, क्योंकि अभी हमने भुगतान नहीं किया है, ये लिखा हुआ है भुगतान नहीं, तो अभी एडिट हो सकता है, इसलिए अच्छे से चेक कर लें क्या संपूर्ण जानकारी सही से भरी है, है ना। ये पूरा फॉर्म है, हमने इसको अच्छे से चेक कर लिया कि सब चीजें हमारी सही आई है। फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे। हमने देख लिया कि हमारी फोटो भी आ गई है, हस्तलिपि भी आ गई है। फिर यहाँ पर एक बात ध्यान रखना, यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा प्रिंट और उसके बाद आएगा प्रोसीड टू पेमेंट। तो प्रिंट एक जरूर यहाँ पे ले लें, प्रिंट करके आप उसमें सारी जानकारी पढ़ लें। इसके बाद फिर आप प्रोसीड करेंगे पेमेंट के लिए। हम घर पे खुद कर रहे हैं, मान लो नेट बैंकिंग से कर रहे हैं, तो हमने इस तरह से देख जानकारी भर दी। ये पेमेंट का ऑप्शन आ गया। ओबीसी कैटेगरी है तो तीन सौ दस रुपए, साठ रुपए पोर्टल शुल्क और ढाई सौ रुपए परीक्षा फीस ये आपसे मांगेगा। और ये हमने भर दिया, भर के आगे भरेंगे। ये आईडी पासवर्ड है, ये अगर आप डालोगे और यहाँ से लॉगिन करोगे तो आपका पेमेंट हो जाएगा। ये हम खुद अगर पेमेंट करते हैं तो हमें यहाँ देना है, नहीं तो एमपी ऑनलाइन वाले को देना है। इस तरह से हमने पीएटी फॉर्म भरने संबंधी संपूर्ण जानकारी देखी। आपको फॉर्म बड़ी सावधानी से भरना है। इसके साथ ही साथ मैं कुछ और जानकारी आपको दे रहा हूं। MGCI में अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो PAT AG one two three group Hindi medium की नई बैच हमारे यहाँ स्टार्ट हो रही है दस सितंबर से, आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं। मान लो हमारा मीडियम इंग्लिश मीडियम है तो MGCI में हिंदी और इंग्लिश मीडियम की सेपरेट बैच होती है। इंग्लिश मीडियम की बैच भी दस सितंबर से स्टार्ट हो रही है। ये PAT AG one two three group के लिए है, आप इनमें से एडमिशन ले सकते हैं। इसके साथ ही आपको आपकी आने वाली परीक्षा के लिए मैं अग्रिम शुभकामना देता हूं। साथ ही दोस्तों, जब एडमिट कार्ड आएंगे मैं नया वीडियो लेकर आऊंगा। ये वीडियो मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको फॉर्म भरने में आपकी जरूर मदद करेगा। बहुत बहुत धन्यवाद साथियों।